हेलो दोस्तों, अचार डालने का मौसम चल रहा है तो आज हम अचार ऐसा बनाएँगे जो सालों साल चलेगा, जो कभी ख़राब नहीं होगा। तो सबसे पहले हमें ये ध्यान देना है कि आमी कैसी ख़रीदनी है। तो आमी हमें ऐसी ख़रीदनी है जो कटी फटी ना हो, सड़ी गली ना हो और आमी मीठी ना हो, यानी कि खट्टी आमी ख़रीदनी है। ख़रीदने के बाद उसे हम पाँच से छः घंटे पानी में भिगो कर रख देंगे। पाँच से छः घंटे होने के बाद उसे पानी में से निकालेंगे और साफ़ कपड़े से पोंछ लेंगे। पोंछने के बाद इस तरीके से एक आमी के चार भाग कर लेंगे और इस तरीके से इसके बीच की जो गुट्ठल होता है वो निकाल देंगे। अगर आपके पास अचार काटने का आता है, अगर वो है तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं है तो चाकू से काटनी पड़ेगी। तो इस तरीके से मैंने सारी आमी काट ली हैं और इसमें मैंने हल्का हल्का सा नमक डाल दिया, यानी कि आधी कटोरी नमक डाला है और इस तरीके से हिला दिया है। अब मैं इसे 48 घंटे के लिए छोड़ दूँगी, यानी कि दो दिन के लिए। तो दो दिन हो चुके हैं और तेज़ धूप निकल रही है। हम इसे एक एक खाफ उठाएँगे और इस अचार को इस तरीके से सुखाएँगे। तो दो दिन की धूप भी लगा सकते हैं, अगर धूप तेज़ है तो आप सुबह डालें और शाम तक सूख जाएँगी बढ़िया तरीके से। तो इनकी नमी दूर हो जानी चाहिए, हमें ये ध्यान रखना है। अचार ख़राब ना हो तो इसलिए हमें ये छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो ये मैंने लगभग दो दिन सुखाई हैं और सूखने के बाद ये इस तरीके से हो चुकी हैं। अब देख लेते हैं इसमें जो है आ, मतलब मसाला कौन सा डलेगा। तो मसालों को मैंने सबको धूप में सुखाया है। ये बिना पिसे हुए मसाले थे, सबको मैंने मिक्सी में पीसा है और पाँच छः घंटे की धूप लगाई है। ये है धनिया और सौंफ ली है मैंने और ली है, ये है गरम मसाला। गरम मसाले में सब कुछ था, तेज़पत्ता, काली मिर्च, मिक्स मसाला था गरम मसाला। तो उसे मैंने मिक्सी में पीस लिया है। मेथी दाना है, कलौंजी है, हल्दी है, लाल मिर्च पाउडर है और नमक। नमक हमने आमी में भी डाला था, इसलिए हमें नमक का थोड़ा ध्यान रखना है। और मसाले जो हैं हमें दरदरे पीसने हैं और हींग, अच्छी वाली हींग लेनी चाहिए। और देखिए अचार ख़राब ना हो इसलिए हमें मसाले भी बिल्कुल दुकान से ला के पीसने हैं, यानी घर में रखे हुए बहुत पुराने मसाले हैं उनसे हम अचार डाल देंगे तो हमारा अचार जो है ख़राब हो जाएगा। तो अचार का जो मसाले डालते हैं वो लाइए, धूप में सुखाइए उन्हें बढ़े के बढ़िया करके और मिक्सी में पीसिए और तब अचार डालिए। ये देखिए आम, ये वो पानी है जब हमने जो आमी काटी थी उसमें हमने नमक गिर डाला था, तो वो आमी जो है ना पानी छोड़ देती हैं, तो वो मैंने निकाल लिया था। तो ये कम से कम एक गिलास पानी डाला है मैंने बस, और बाकी हम इसमें डालेंगे तेल।
तो तेल डालने के बाद इसे बढ़िया करके मिक्स करेंगे। सरसों का तेल का यूज़ करना है। अच्छा, बहुत से लोग सरसों के तेल को गर्म करके डालते हैं, यानी कि जब पहले गर्म कर लें फिर ठंडा करके जब डालना है। तो आप इस तरीके से भी डाल सकते हैं। मैंने ये गर्म नहीं करा, ऐसे ही डाल रही हूँ मैं। तो इसे बढ़िया करके मिक्स कर लेंगे। अगर अभी गाढ़ा है तो तेल डालते रहेंगे, उस हिसाब से तेल डालना है हमें। जो आमी होती हैं, यानी कि आमी के जो टुकड़े हैं, उसमें अच्छी तरीके से ये मिक्स हो जाए। तो इस तरीके से हमें अचार को बढ़िया करके मिक्स करना है। इतना तेल डालना है और जो पानी था वो मैंने एक ही गिलास डाला है, बाकी मैं सब सरसों का तेल डाल रही हूँ। तो यही छोटी छोटी बातें होती हैं जिससे हमारा अचार ख़राब ना हो। पहली बात, धूप में अच्छी तरीके से सुखाना है और मसालों को भी धूप में सुखाना है। अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती तो मसालों को आप रोस्ट कर सकते हैं और फिर मिक्सी में पीस सकते हैं। और इसमें गंदे संदे हाथ ना लगें, एक हाथ से मतलब कि अगर आप ही बनाएं तो ये नहीं कभी कोई छू रहा है अचार को, कभी कोई छू रहा है, उससे अचार हमारा ख़राब हो जाता है। इसलिए साफ़ हाथों से अचार को डालना चाहिए। तो मसाला कुछ इस तरीके से हमारा तैयार हो चुका है। अब हमें करना क्या है, आमी जो हमने सुखाई थी उन सबको इसमें डालेंगे और आमी इसमें इस तरीके से मिक्स करनी है कि ये जो खापे हैं ना छोटे छोटे पीस, कोई पीस ऐसा ना हो जिसमें मसाला ना लगे। यानी कि हमें एक एक पीस को उठा के मसाले को बढ़िया करके लगाना है, तभी हमारा अचार चल पाएगा ज़्यादा दिन तक। तो इस तरीके से देखिए मैंने एक एक पीस को इस तरीके से सारा मसाला सब लगाया है और तब इसे पूरा कंप्लीट किया है। तो हमें पूरी जितनी ये आमी की पीस थे इन मसालों को बढ़िया करके इस तरीके से लगाना है। और अगर आपको मसाला गाढ़ा लगे तो आप थोड़ा तेल और मिक्स कर सकते हैं। तो अचार हमारा ख़राब ना हो तो इसलिए हाथ नहीं लगने चाहिए गंदे संदे और इसमें पानी ना जाए, ये ध्यान हमें देना है। और जो हम डिब्बा यूज़ करेंगे यानी कि जार, चाहे आप कांच का लेंगे तो बहुत अच्छी बात है, उसे एक दिन पहले धो के धूप दिखा दें अच्छी तरीके से। उसके बाद इसमें डालेंगे हम सरसों का तेल और इस तरीके से डिब्बे को घुमा देंगे। घुमाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे अचार। अचार डालने के बाद जब ये ऊपर तक भर जाएगा तब इसमें डालेंगे सरसों का तेल। सरसों का तेल डालने के बाद आप इस जैसे अचार को पूरा कंप्लीट कर लिया तो इसमें ऊपर कपड़ा बांध के कम से कम तीन चार दिन धूप में ज़रूर रखिए, इससे हमारा अचार ख़राब नहीं होगा। तो अभी तो मैं इसे डिब्बे में डाल रही हूँ। उसके बाद देखिए मैंने बिल्कुल तेल भी कुछ ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है इसमें, सूखा सूखा अचार अच्छा लगता है। अगर आपको तेल ज़्यादा पसंद है तो तेल ज़्यादा डाल लीजिए। अब इसमें मैं ऊपर से थोड़ा सा तेल डालूँगी बस। उसके बाद क्या करूँगी, कपड़ा लगा के तीन चार दिन मैं इसे धूप में रखूँगी। बस दो तीन घंटे की धूप दिखानी है, उसके बाद अचार को उठा के रख लेना है। बस हमारा अचार ख़राब नहीं होगा, गारंटी है, सालों साल ख़राब नहीं होगा। इसका कलर चेंज हो जाएगा लेकिन अचार ख़राब नहीं होगा। तो आप इस तरीके से अचार बनाइए और खाइए, बहुत ही टेस्टी अचार बनकर तैयार होता है। और।